हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि हम लोग जानते हैं कि Realme की तरफ से Realme GT Master Edition यहाँ पे क्या फ़ोन यहाँ पे लॉन्च हुआ है। काफ़ी कमाल का फ़ोन है। सबसे पहली बात तो यहाँ पे ये है कि 5G फ़ोन है, तो यहाँ पे ये फ्यूचर प्रूफ भी बन जाता है। और वही जगह इसमें खाली इतना ही नहीं, इसमें आपको फीचर्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा कमाल के देखने को मिल रहे हैं। और वही जगह यहाँ पे ओप्पो की बात करें तो यहाँ पे Oppo Reno6 सीरीज़ यहाँ पे बेसिकली लॉन्च हुई थी। तो इसमें आपको Oppo Reno6 जो कि इसका बेस मॉडल है इस सीरीज़ का, ये भी 5G फ़ोन है। इसमें भी आपको यहाँ पे फीचर्स काफ़ी कमाल के देखने को मिलेंगे। लेकिन जैसे ही मैं यहाँ पे इन दोनों फ़ोन का यहाँ पे कंपैरिजन स्टार्ट करूँगा, आप लोग एक चीज़ जरूर नोटिस करेंगे कि यहाँ पे दोनों ही फ़ोन में जो फीचर्स जो हैं वो काफ़ी हद तक की सिमिलर हैं। और यहाँ पे मैं एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर देना चाहूँगा कि बेसिकली यहाँ पे दो तरह के लोग होते हैं जो फ़ोन जो खरीदते हैं, वो यहाँ पे दो तरह के होते हैं। एक होते हैं वो लोग जो यहाँ पे फीचर्स को देख के फ़ोन लेते हैं, उनको कंपनी से मतलब नहीं होता। और एक वो होते हैं जिनको कंपनी से मतलब होता है, फीचर्स से इतना खास लेना देना नहीं होता। तो बेसिकली इस वीडियो में कुछ ऐसे ही होने वाला है। तो आज हम इन दोनों के बीच में बेसिकली एक Complete Clear Comparison Review करने वाले हैं। तो दोस्तों बेसिकली आपको यहाँ पे Realme का जो फ़ोन है उसमें आपको तीन कलर देखने को मिल जाते हैं। एक है यहाँ पे लूना वाइट, कॉस्मोस ब्लैक और यहाँ पे एक और स्पेशल कलर आपको देखने को मिल जाता है जो कि ग्रे। ये स्पेशल मैं इसको क्यों कह रहा हूँ उसके बारे में आगे डिस्कस करने वाले हैं। ओप्पो की बात करें तो इसमें आपको दो कलर देखने को मिल जाते हैं, एक है यहाँ पे ऑरारा और एक है यहाँ पे स्टेलर ब्लैक। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर फिजिकल ओवरव्यू की, तो यहाँ पे बेसिकली जो आपको ब्लैक और वाइट कलर जो देखने को मिल रहा है Realme में, बेसिकली हम यहाँ पे Realme की बात कर रहे हैं अभी, तो यहाँ पे ये दोनों कलर में आपको यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट यानी कि आपको एक तरह की प्लास्टिक देखने को मिल जाती है जो कि कंप्लीट ग्लॉसी फिनिश के साथ में आती है। और आपको एक नीचे साइड जो आपको Realme की छोटी सी ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। लेकिन जो स्पेशल कलर है जो कि यहाँ पे ग्रे कलर है, इसमें आपको पॉलीकार्बोनेट देखने को नहीं मिलता। इसमें आपको यहाँ पे grey suitcase leather bag design आपको देखने को मिल जाएगी, जो कि यहाँ पे काफ़ी कमाल की आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, जो कि यहाँ पे कंप्लीट मैटी फिनिश के साथ में आती है। इसमें Realme की ब्रांडिंग आपको नीचे नीचे साइड नहीं मिलती है। इसमें आपको यहाँ पे कैमरा बम्प है, उसी के आपको जस्ट पड़ोस में आपको देखने को मिलेगी, जो कि Realme की छोटी सी ब्रांडिंग होगी। और साथ ही साथ एक यहाँ पे छोटी सी सिग्नेचर भी की गई है। तो यहाँ पे ये चीज़ काफ़ी कमाल की लग रही है, जिसकी वजह से ये फ़ोन एक स्पेशल एडिशन बन जाता है। और वही जगह यहाँ पे आपको दोनों ही मतलब जो ब्लैक और वाइट हो गए और यहाँ पे जो ग्रे हो गया, यहाँ पे दोनों ही में आपको यहाँ पे ट्रिपल यानी कि तीन कैमरे का आपको यहाँ पे सेटअप देखने को मिल जाता है। यहाँ पे दोनों ही में आपको यहाँ पे कर्व एजेस देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे एल्यूमिनियम के फ्रेम्स आपको देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे ये भी चीज़ काफ़ी कमाल की है। वही जगह अगर यहाँ पे ओप्पो की बात करें तो इसमें आपको ग्लास बैक देखने को मिल जाता है, जो कि एजी यानी एंटी ग्लेयर ग्लास बैक है, जो कि कंप्लीट मैटी फिनिश के साथ में आता है। ओप्पो की छोटी सी ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी, ट्रिपल यानी कि तीन कैमरे का आपको इसमें भी सेटअप देखने को मिल जाता है। लेकिन इसमें आपको फ्लैट एजेस देखने को मिलते हैं, जो कि यहाँ पे मेरे हिसाब से एक फ़ोन को यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मतलब अच्छा बना देता है। उसका लुक एंड डिज़ाइन भी काफ़ी कमाल का हो जाता है जब उसमें फ्लैट एजेस होते हैं। और यहाँ पे प्लास्टिक के फ्रेम्स आपको देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर यहाँ पे थिकनेस और वेट की, तो जैसा कि मैंने कहा था कि जो ग्रे कलर है वो एक स्पेशल कलर है, इसलिए मैं आपको थिकनेस जो है वो थोड़ी सी ज़्यादा मिल रही है, यानी कि आपको जो फ़ोन की मोटाई जो होगी वो आपको थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिलेगी। 8.7 mm की आपको थिकनेस मिल जाती है। वेट जो है वो आपको 186 ग्राम का देखने को मिलेगा। और बाकी जो ब्लैक और वाइट जो कलर थे उसमें बेसिकली आपको थिकनेस थोड़ी सी कम मिलेगी, यानी कि फ़ोन थोड़े से पतले होंगे।
आपको इसमें eight point zero M M की थिकनेस मिल जाती है। वेट जो है वन हंड्रेड एट्टी सिक्स ग्राम का देखने को मिल जाएगा, यानी कि वेट सेम है, थिकनेस का थोड़ा फर्क है। ओप्पो की बात करें तो यहाँ पे ओप्पो का फ़ोन हम लोग जैसा जानते हैं काफ़ी स्लिम ट्रिम होते हैं, काफ़ी लाइट वेट भी होते हैं। इसमें आपको यहाँ पे seven point five nine M M की थिकनेस मिल जाती है। वेट जो है वन एट्टी टू ग्राम का देखने को मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर इन द बॉक्स कंटेंट की, इन द बॉक्स में बेसिकली आपको यहाँ पे बैक कवर देखने को मिल जाता है। सिक्सटी फाइव वॉट का यहाँ पे चार्जर आपको इन द बॉक्स में मिल जाएगा। ईयरफोन्स आपको रियलमी में नहीं मिलते, ओप्पो में मिल जाते हैं, लेकिन टाइप सी वाले मिलेंगे। और स्क्रीन गार्ड आपको दोनों में देखने को नहीं मिलता। यूएसबी टाइप सी वाली हमको चार्जिंग केबल देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पे सिम ट्रे इजेक्टर पिन हमको देखने को मिल जाती है। दोस्तों यहाँ पे मैं एक और चीज़ मैं यहाँ पे क्लियर कर देना चाहूँगा कि रियलमी में जो बैक कवर जो मिल रहा है वो आपको सिलिकॉन वाला मिल रहा है, टीपीयू नहीं मिल रहा, यानी कि जो ट्रांसपेरेंट जो होता है कुछ दिनों में जो पीला हो जाता है वाला नहीं है। काफ़ी अच्छा मटेरियल यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। ओप्पो में आपको टीपीयू ही मिलेगा, जो कि कुछ दिनों बाद छः महीना वो छः सात महीने बाद जो पीला पड़ जाता है वैसा अलावा आपको मिलने वाला है। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर यहाँ पे मोबाइल के बैटरी की, तो यहाँ पे जो बैटरी जो है वो भी एकदम सेम टू सेम है। आपको four thousand three hundred M H की बैटरी मिल जाती है, दोनों ही फ़ोन में मिल जाएगी। लेकिन चार्जिंग टाइम पता नहीं क्यों यहाँ पे थोड़ा सा फ़र्क आया हुआ है। रियलमी थोड़ी सी देर में चार्ज हो रहा है, थर्टी टी, थर्टी थ्री मिनट्स में यहाँ पे फुल चार्ज हो रहा है। वजह के ओप्पो का फ़ोन जो है वो सिर्फ सिर्फ ट्वेंटी एट मिनट्स में फुल चार्ज मतलब हो जाएगा। हालांकि यहाँ पे दोनों ही फ़ोन में सिक्सटी फाइव वॉट का यहाँ पे चार्जर इन द बॉक्स में हमको देखने को मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर यहाँ पे मोबाइल के कैमरास की, तो यहाँ पे कैमरा में भी कोई भी अंतर नहीं आया हुआ है। दोनों ही में आपको यहाँ पे सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिल जाता है, आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिल जाएगा, दो मेगापिक्सल का मैक्रो मिल जाता है। वीडियो शूट हम यहाँ पे फोर के तक ही कर पाएंगे। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर सेल्फी कैमरे की, तो दोनों ही में हमको बत्तीस मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है, जो कि आती है Sony I M S six one five sensor के साथ में। और वीडियो शूट बेसिकली हम यहाँ पे दोनों में फुल एचडी तक ही कर सकते हैं। तो यहाँ पे कैमरे में तो कोई चेंजेस नहीं आए हुए हैं। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर डिस्प्ले की, तो यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस आए हुए हैं, लेकिन आपको साइज़ जो है दोनों में सेम टू सेम मिल रहा है। सिक्स पॉइंट फोर थ्री इंच का मिल जाता है, full H D super AMOLED मिल जाता है। और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास मतलब थ्री की प्रोडक्शन आपको रियलमी में मिलेगी, ओप्पो में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव की मिल जाती है। लेकिन यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो यहाँ पे रियलमी में आपको देखने को मिल जाती है, जो कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का स्क्रीन रिफ्रेश रेट मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप यहाँ पे इसमें अच्छी खासी गेमिंग कर पाएंगे। गेमिंग के दौरान आपकी स्क्रीन बिल्कुल भी यहाँ पे अटकेगी नहीं, कोई बिल्कुल भी लैग नहीं करेगी, काफ़ी स्मूथ वर्क करेगी। ओप्पो में आपको नाइन्टी हर्ट्ज़ मिलता है, लेकिन यहाँ पे as compare to one twenty hertz थोड़ा सा फीका पड़ जाएगा। वही कि स्क्रीन टू बॉडी रेशियो आपको यहाँ पे दोनों में सेम टू सेम मिलता है नाइन्टी वन पॉइंट सेवन परसेंट। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर यहाँ पे प्रोसेसर की, तो बेसिकली आपको यहाँ पे रियलमी में क्वालकॉम वाली मिलती है, Qualcomm Snapdragon seven seven eight G आपको देखने को मिल जाएगी। सिक्स नैनोमीटर पावर एफिशिएंट है, ऑक्टा कोर है। आंतुतु स्कोर जो है इसके काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव आए हुए हैं, आपको पाँच लाख तीस हज़ार या चालीस हज़ार के आसपास देखने को मिल जाते हैं। वजह कि ओप्पो की बात करें तो इसमें आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी नाइन हंड्रेड वाली चिपसेट देखने को मिल जाती है, ये भी सिक्स नैनोमीटर है, ऑक्टो कोर है। इसमें आंतुतु स्कोर आपको थोड़े से कम देखने को मिलेंगे, चार लाख अस्सी हज़ार के आसपास देखने को मिल जाते हैं। तो मेरे हिसाब से तो यहाँ पे आ, मतलब जो प्रोसेसर जो है वो आपको क्वालकॉम वाला काफ़ी कमाल का देखने को मिल रहा है। पहली बात तो यहाँ पे ये क्वालकॉम का प्रोसेसर है, तो यहाँ पे थोड़े से कॉस्टली भी होते हैं, और साथ ही साथ इसमें आपको आंतुतु स्कोर भी और भी ज़्यादा बेटर देखने को मिल रहा है। तो मेरे हिसाब से आपको जो परफॉर्मेंस जो है वो आपको यहाँ पे रियलमी में ही अच्छी देखने को मिलेगी। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर यहाँ पे सॉफ्टवेयर की, तो रियल रियलमी में आपको यहाँ पे रियलमी का यूआई मिल जाता है, ओप्पो में आपको यहाँ पे कलर ओएस मिल जाएगा। दोनों ही में आपको यहाँ पे एंड्रॉइड इलेवन देखने को मिल जाता है। कस्टमाइजेशन वाले ऑप्शंस आपको यहाँ पे दोनों में कई सारे देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर कुछ और इंपॉर्टेंट फीचर्स की, तो दोनों में आपको यहाँ पे इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है।
फेस अनलॉक मिल जाएगा, three point five M audio jack आपको Realme में मिलती है, Oppo में नहीं मिलेगी। ब्लूटूथ वर्जन यहाँ पे दोनों में काफ़ी लेटेस्ट है, 5.2 है। और यहाँ पे सिम ट्रे जो है वो बेसिकली आपको यहाँ पे Realme में हाइब्रिड मिलती है, यानी कि आप यहाँ पे डुअल सिम यूज़ कर लीजिए या तो एक सिम और एक मेमोरी कार्ड यूज़ कर लीजिए। Oppo में आपको यहाँ पे हाइब्रिड नहीं मिलती, लेकिन आपको इसमें SD कार्ड का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता, आप सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे डुअल सिम यूज़ कर पाएंगे। 5G दोनों फ़ोन है, सिंगल स्पीकर देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर यहाँ पे वेरिएंट और रेट की, तो बेसिकली आपको Realme में दो वेरिएंट देखने को मिल जाएंगे, Oppo में आपको सिंगल वेरिएंट देखने को मिलेगा। आ, दोनों के बाय करने का लिंक तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में नहीं दे पा रहा हूँ, क्योंकि बेसिकली ये दोनों ही फ़ोन अमेजोन पे अवेलेबल नहीं है। लेकिन यहाँ पे इससे कुछ और सिमिलर फ़ोन्स के मैंने यहाँ पे आपको बाय करने के लिंक दे दिए, वहाँ से आप चाहे तो उन वाले फ़ोन्स को डायरेक्टली चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जैसा कि आप लोगों ने देखा कि बेसिकली Oppo का फ़ोन अच्छा तो है, लेकिन आपको इसमें फ़ीचर्स कुछ कम देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि Realme GT Master Edition में आपको फ़ीचर्स जो हैं वो Oppo के या तो बराबर मिल रहे हैं या तो उससे और भी ज़्यादा मिल रहे हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का स्क्रीन रिफ्रेश रेट देखने को मिल रहा है, और साथ ही साथ आपको इसमें प्रोसेसर भी काफ़ी कमाल का देखने को मिल रहा है। और Realme UI कोई बुरा UI नहीं है, काफ़ी अच्छा UI है, कोई भी एड्स वैड्स नहीं आपको देखने को मिलेंगे। Oppo का भी यहाँ पे कलर वाइज काफ़ी अच्छा है, तो आप यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था कि दो तरह के लोग होते हैं, एक जो होते हैं वो फीचर देख के फ़ोन लेते हैं, एक होते हैं कंपनी देख के फ़ोन लेते हैं। तो यहाँ पे कुछ वैसा ही अलग खेल हुआ है, तो आप लोग जिस भी ऑडियंस में आते हैं वाला आप वैसा आप यहाँ पे डिसीजन ले सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ये हो गया, यहाँ पे इन्हीं दोनों फ़ोन का Complete Clear Comparison Review. अगर आपको वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक अच्छे कंटेंट के साथ में।